सो हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Filmy4ever पर। अब दोस्तों यहाँ पर salaar मूवी और केजीएफ मूवी से रिलेटेड बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है कि जो salaar मूवी है वो केजीएफ का पार्ट नहीं है। जी हाँ दोस्तों, ये एक शॉकिंग और ब्रेकिंग न्यूज है, लेकिन अपडेट आ रही है कि जो salaar मूवी है वो केजीएफ का पार्ट नहीं है, बल्कि जो केजीएफ चैप्टर टू मूवी थी और केजीएफ चैप्टर थ्री मूवी आनी है वो salaar मूवी का पार्ट होने वाली है। अब आपको मैं समझाता हूं। सबसे पहले दोस्तों बता दें कि जो salaar मूवी है वो केजीएफ के पहले की कहानी होने वाली है। बेसिकली देखा जाए तो जैसे बाहुबली मूवी में हुआ था कि पहले बाहुबली में आगे की कहानी बताई गई थी और बाहुबली टू में उसके पहले की कहानी बताई गई थी, वैसे ही दोस्तों ये नील यूनिवर्स की मूवीज होने वाली है कि पहले केजीएफ टू में केजीएफ में आगे की कहानी बताई गई है और अब यहाँ पर salaar मूवी में उसके पहले की कहानी बताई जाएगी। मतलब जो prabhas है, जो डायनासोर है, वो पहले आया है और साथ में जो रॉकी भाई है हमारे यश हैं वो बाद में आए हैं। अब देखना इंटरेस्टिंग होगा कि जो prashant neel डायरेक्टर हैं और जो लेखक है, राइटर है, उसने कितने अच्छे से कहानी को एग्जीक्यूट किया है और हमारे सामने किस प्रकार से उस कहानी को पेश किया जाता है। लेकिन एक बात तो कंफर्म है, salaar मूवी में हमें रॉकी भाई का कैमियो डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट देखने को मिलने वाला है। और जब prabhas और साथ में यश एक ही स्क्रीन पर हमें दिखाई देंगे उस समय तो बॉक्स ऑफिस फट जाएगा और साथ में यहाँ पर कलेक्शन की बारिश होने वाली है। तो यहाँ पर ये बहुत ही बिग अपडेट आ रही थी कि जो salaar की स्टोरी है वो केजीएफ के पहले की स्टोरी होने वाली है, ना कि बाद की स्टोरी होने वाली है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर हमें कुछ सबूत भी मिले हैं, जैसे कि हमें salaar के ट्रेलर में वही सब सीन दिखाए गए हैं, चाहे वो ट्रक का नंबर हो, चाहे वो शूटिंग की लोकेशंस हो जो केजीएफ टू मूवी में यूज किए गए थे। और कुछ कास्ट ऐसे हैं जो हमें salaar में भी देखने को मिलते हैं और केजीएफ टू में भी देखने को मिले थे। ऐसे में डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाता है कि ये नील यूनिवर्स ही चल रहा है और इसमें केजीएफ टू, केजीएफ थ्री के बाद हमें salaar का कनेक्शन देखने को जरूर मिलेगा। अब आप बताइए कि आप बाईस दिसंबर का कितना वेट कर रहे हैं, salaar मूवी के आने का कितना वेट कर रहे हैं, हमें कमेंट में जरूर बताइए। साथ ही मूवीज से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करके रखिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Filmy4ever को।